हेलो गाइस, आज हम बना रहे हैं सूजी के नगेट्स। बहुत ही हेल्दी और मज़ेदार ब्रेकफास्ट है। आप इवनिंग स्नैक्स में भी इसे बना सकते हैं और और सूजी से बने तो है तो हेल्दी और बनाना भी बड़े मज़ेदार और इजी रेसिपी है। आइए देखते हैं सूजी नगेट्स की रेसिपी। इसके लिए एक पैन लेंगे और उसे थोड़ा गर्म कर लेंगे। पैन गर्म होते ही इसमें डालेंगे हम दो दो चम्मच तेल। मैं रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। तेल को गर्म होने देंगे। जैसे ही तेल गर्म होगा थोड़ा तो इसमें जीरा डाल देंगे। जीरे को हम तड़कने तक थोड़ा भून लेंगे। जैसे ही हमारा जीरा तड़क जाता है, भुन जाता है, इस, इसमें डालेंगे हम राई। राई को भी भून लेंगे और जब तक भुनेंगे तब तक ये तड़क ना जाए, इस तरह के ना हो जाए। गैस को हम लो रखेंगे और अब डालेंगे हम प्याज। प्याज को हमने बिल्कुल बारीक चॉप किया है। एक medium size का प्याज लिया है। अगर आप प्याज नहीं खाते तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं। प्याज को हम भून लेंगे। ब्राउन कलर नहीं करना है, बस थोड़ा ही भूनना है। कुछ सेकंड्स में हमें प्याज थोड़ा सा हल्का हल्का वाइट कलर दिखने लगेगा, इतना ही हमें भूनना है। गाइस, नगेट्स बहुत ईजिली बन जाते हैं। आप चाहे कभी भी बना सकते हैं और इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं ईजिली। प्याज हमारे भुन चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे पानी। यहाँ पर आपको पानी और सूजी का रेशो इतना रखना है कि डबल पानी होना चाहिए, जितनी सूजी लेंगे उतना डबल पानी। यहाँ मैं एक कप सूजी की रेशो से बना रही हूँ तो इसमें मैं दो कप पानी डाल रही हूँ। एक कप पहले डाला और एक कप ये। अब पानी को उबाल आने देंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसमें। उबाल आने से जो हमारा प्याज है वो बिल्कुल बहुत अच्छे से पक जाएगा। देखिए अब थोड़ा सा उबाल आना शुरू हो गया पानी में और इसे बिल्कुल अच्छे से जब उबाल आ जाए तब तक उबाल देना है। जी आ गया अब हमारे पानी में उबाल, इसे थोड़ा सा मिलाएंगे और अब हम डालेंगे इसमें Chilli flakes. इससे बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आता है, बहुत ही ना तो ये तीखी होती हैं, बहुत ही मज़ेदार, बहुत टेस्टी लगती हैं। थोड़ा सा घुमाएंगे और अब हम इसमें डालेंगे सूजी। सूजी गाइस इसमें कभी भी एक साथ नहीं डालनी है। जब भी आप पा, पानी में सूजी मिक्स करें कुछ भी बनाने के लिए तो थोड़ा थोड़ा मिक्स करें तो अच्छे से वो मिक्स हो जाती है, इजी हो जाता है काम। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। जब ये मिक्स हो जाएगी तब हम साथ में दूसरी सूजी डालेंगे जो बची हुई है हमारे, और ये मिक्स करने के बाद थोड़ी और बची है वो बाद में डालते हैं।
गर्म पानी के साथ सूजी बहुत जल्दी फूलती है, बहुत ही बढ़िया और नरम होती है। आप सूजी का जब भी कुछ भी बनाएं, अगर उसे गर्म पानी में भिगो के रखते हैं तो बहुत ही सॉफ्ट बनता है इसका जो भी आप बनाएंगे। ये मिक्स हो गई है और इसमें अब हम और सूजी जो हमारी बची है वो डाल देते हैं और इसे भी अच्छे से अब हम मिक्स कर देंगे। क्यों गाइस, है ना म, म, आसान? इस तरह से बन जाते हैं हमारे नगेट्स। अभी और प्रोसेस भी बाकी है, इसी में नहीं बनेंगे। सूजी को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है और चलाते रहिए ताकि नीचे से, और इसमें ध्यान रखना है कि आप फ्लेम को लो रखें, हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं। देखिए बिल्कुल बहुत आसानी से सूजी पैन पे कोई चिपक नहीं रही है और एक डो हमारा ये रेडी है। बस इसे अच्छे से और बढ़िया सा मिक्स कर लेते हैं। इसमें जो नमक है आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, कम ज़्यादा जो भी है, पर स्टार्टिंग में थोड़ा कम डालें क्योंकि बाद में भी इसमें नमक डलता है। ठंडा कर लेंगे, खुले से बर्तन में डाल लेते हैं। मैंने इसे परात में शिफ्ट कर लिया। आप इसे मथ लेंगे अच्छे से, थोड़ा सा ठंडा होने पर, जब जितना इतना ठंडा कि हमारा हाथ आराम से इसमें लग सके। अब हम यहाँ पर डालेंगे इसमें उबला हुआ आलू। मैंने दो आलू उबाल के उनको अच्छे से क्रश कर लिया है और इसे जैसे हम आटा गूंदते हैं ना, इस तरह से मिक्स कर लेंगे। एक डो रेडी कर लेंगे अच्छे से गूंद के। ये देखिए, ये हमारा नगेट्स बनाने के लिए डो रेडी है। आप छोटे-छोटे ऐसे लोइयाँ लेंगे और इसे बहुत एक बार फिर से हाथ से मसल लेंगे। आप चाहें तो हाथ पे तेल भी लगा सकते हैं, वैसे ज़रूरत नहीं है। सरफेस को क्लीन कर लीजिए और फिर इसे ऐसे रोल करेंगे, हाथ से ही रोल करेंगे। इतना रोल करना है कि जिसमें क्रैक्स नहीं आने चाहिए रोल में। आप चाहें इसकी कोई भी शेप बना सकते हैं। देखिए अब इसमें क्रैक्स नहीं है, तो अब हम इसे शेप देंगे। नाइफ़ से कैसे भी इसे कट कर लीजिए, वो आप पे डिपेंड करता है कि आप इसे छोटा या थोड़े बड़े साइज़ में या लंबे लंबे बनाना चाहते हैं। जैसे भी शेप बनाएं वो आपकी मर्ज़ी है। मैं यहाँ पर इसको भी थोड़ा सा रोल करके इसको सुंदर सी शेप बना लेते हैं। मैंने कुछ इस शेप में बनाए तो कुछ दूसरी शेप में भी बनाए हैं। और एक साइड रख दीजिए इसमें तेल गरम होना।
ये सारे मैंने ये तैयार कर लिए हैं डिफरेंट डिफरेंट शेप्स में। तेल यहाँ पर तेज़ गरम किया है, तेज़ गरम से थोड़ा सा हल्का सा कम। और यहाँ पर आप इसे बड़े ध्यान से डालना, नहीं तो तेल का छींटा ऊपर लग सकता है। और इसे आप बिल्कुल छेड़ेंगे नहीं कुछ देर तक, जब तक ये अपने आप से हल्के होकर ऊपर ना आ जाए। क्वांटिटी आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं, बस ये चिपके ना, वैसे चिपकते नहीं हैं, थोड़ी देर में ये आपस में ये अलग हो जाएंगे। ये देखिए कुछ ही देर बाद, और इतना हमें फ्राई करना है जब तक इनका थोड़ा कलर हल्का गोल्डन ना हो जाए, गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन ना करें, नहीं तो टेस्ट बिगड़ जाएगा। देखिए ये हमारे फ्राई हो चुके हैं। इसे खुले बर्तन में डाल लेंगे और बहुत ज़्यादा तेल नहीं सुखाना, किसी इसे नैपकिन पेपर पे मत डालें। यहाँ पर मैंने मसाला रेडी किए हैं, अमचूर पाउडर, नमक और लाल मिर्ची का, और थोड़ी सी काली मिर्ची से। अब इसमें ऑयली उसमें ही फटाफट से इसे डाल देंगे। और यहाँ पर आप ये ऑरिगेनो भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी मैंने हल्का सा ऑरिगेनो भी डाला, उसका भी ये बहुत बढ़िया फ्लेवर आते हैं। अगर आप नहीं डालना चाहते तो ना डालें। रेडी हमारे नगेट्स। कैसी लगी रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आप भी बनाइए, एंजॉय कीजिए। हैप्पी।